हेलो वीवर्स मैं हूँ संजे सर्टिफाइट कराटे ब्लेक बेल्ट एंड फिटनेस ट्रेनर फ्रेंड्स आज का टोपिक बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम बात करेंगे केलरीज के बारे में फ्रेंड्स आपने सुना होगा कि वजन कम करने के लिए कम केलरीज खाने पड़ती है वजन बढ़ाने के लिए आपको जदा केलरी अलग अलग होती है आप रोटी खाते हैं उससे आपको अलग केलरीज मिलती है आप पराटा खाते हैं उससे अलग केलरीज मिलती है आप जूस पिते हैं उससे अलग केलरीज मिलती है तो अलग अलग खाजेप्रदार्थ की केलरीज अलग अलग होती है केलरीज खाने और पीने के माध्यम से उर्जा के खबत को प्रस्तुत करती है और शारेरिक गतिविद्यों के लिए उर्जा का उप्योग किया जाता है फ्रेंड्स मानव जीवन को जीवित रखने के लिए केलरीज या उर्जा के आवशक्ता होती है जैसे चलना, फीरना, सास लेना, दिल का दड़कना, ब्लड का पंप करना और आपका शरीर भोजन से या उर्जा या केलरीज प्राप्त करता है केलरीज बोडी में फ्यूल का काम करती है जिस तरह आप कार में पेटरोल डलवाते हैं उसी तरह बोडी के लिए केलरीज के आवशक्ता होती है बिना कार में पेटरोल या डिजल डलवाए उसको आगे नहीं बढ़ाए जाय सकता उसी तरह बिना केलरीज के शरीर भी काम करना बंद कर देता है केलरी समोसा, कचोरी, पकोड़े, रोटी, सबजी, चावल, डाल वो सारस से आ सकती है लेकिन अपनी बोडी उस चीज को नहीं समझती है कि आपने केलरी समोसे से लिए या प्रोटी से लिए बोड़ी समझती है आपने कार्बोहेडरेट लिया है या प्रोटीन लिया है या फैट्स लिया है तो फ्रेंट्स बोजन में केलरीज की संक्या कार्बोहेडरेट, प्रोटीन और फैट्स पे निर्वर करती है फ्रेंट्स अगर आप 1 ग्राम कार्बोहेटिट खाते हैं तो उससे आपको 4 केलरीज मिलती है अगर आप 1 ग्राम प्रोटीन खाते हैं तो उससे भी आपको 4 केलरीज मिलती है लेकिन अगर आप 1 ग्राम fat खाते हैं तो उससे आपको 9 calories यानि 9 calories मिलती है सबसे ज़यादा calories fat से आती है चुकि 1 ग्राम fat में 9 calories होती है इसलिए कहा जाता है कि जिने weight lose करना है उन्हें ज़यादा fat नहीं खाना चाहिए क्योंकि fat खाने से ज़यादा calories मिलती है तो friends अब आपके दिमाग में प्रश्ण उठ रहा होगा कि एक सामान्य इंसान को दिन की कित्ती केलोरीज की जरुरत होती है तो friends एक सामान्य व्यक्तिक को प्रति दिन लगबक 2500 केलोरीज की आवशकता होती है और एक सामाज्य महिला को प्रति दिन लगबग 2000 किलो केलरीज की आवशक्ता होती है और फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए बता तू कि 7000 केलरीज बराबर 1 kg होता है तो जिने वेट या वजन बढ़ाना है अगर वो एक सपते में 7000 केलरीज अगर ज़्यादा खा लेते हैं तो उनका वजन 1 kg एक सपते में बढ़ जाएगा और जिने वेट लूस करना है वो 7000 किलो केलरीज सब्ते की कम अगर खाते हैं तो उनका वज़न एक सब्ते में 1 किलो क्राम गड़ जाएगा तो friends अब आप समझी गए होंगी कि किलरीज क्या होती है और वेट लूस करने में और वेट गेन करने में इसका किता बड़ा रोल होता है तो friends आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया तो friends next time मिलते हैं नए वीडियो के साथ आपकी knowledge बढ़ाने के लिए इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें अगर कुछ कहना चाहते हैं तो अपने फ्रेंट्स के साथ शेर करें और इसके निचे सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलें उसके पास में बेल आइकन है उसको भी दबा दें यह बिल्कुल फ्री रहता है इससे नेच्ट टाइम में अगर कोई भी वीडियो डालूँगा तो वो आप तक आसने से पहुंच जाएगा थैंक्यू सो मच